दोस्तों नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। कक्षा दस हिंदी viral model paper. यदि आप बोर्ड एग्जाम 2024 देने जा रहे हैं तो ये माडल पेपर आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा। इस वीडियो को आप देखिए और अपने अंक में बढ़ोतरी कीजिए। तो शुरू करते हैं निर्देश से। देखिए, पहले तो लिखा रहता कि प्रश्न पत्र को 15 मिनट तक ध्यानपूर्वक पढ़ें। तो मैं गुजारिश करता हूं, जो ही पेपर आपके हाथ में आए आप 10 मिनट तक पढ़िए और 5 मिनट तक स्ट्रेटजी बनाइए कि किस प्रकार प्रश्नों को लिखें, कितने में लिखें और कौन प्रश्न हमें पहले आ रहा है। वर्णनात्मक की बात हो रही है तो उसको पहले लिखें, जो नहीं आ रहा उसको छोड़िए, जो आ रहा है उसको लिखेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, आप खूब लिखेंगे। और यदि पहले कटपिट नहीं होगा, अच्छा लिखेंगे तो आपको अधिक से अधिक अंक एग्जामिनर देगा। तो पहले इस बात का ध्यान रखेंगे, जो प्रश्न आपको आए खासकर वर्णनात्मक उसको पहले लिखिए, जो कम आए उसको बाद में लिखेंगे तो इसका प्रभाव कॉपी जो चेक करेगा एग्जामिनर उस पर पड़ेगा और आपको अधिक से अधिक नंबर देगा। तो इस पूरे वीडियो को देखिए, मेरे दोस्तों को शेयर कीजिए। तो मैं शुरू करता हूं निर्देश से। प्रश्न पत्र दो खंड हो गए और, और आप जानते हैं खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जो कि प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का होगा। प्रत्येक प्रश्न क्या होगा, एक एक नंबर का होगा। और खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न, इसके लिए आपको कॉपी मिलेगी और आपको जब कॉपी मिलेगी तो उसमें उसका आंसर लिखना होगा और कितने नंबर का प्रश्न रहेगा उसके सामने लिख दिया रहेगा। खंड अ शुरू करते बहुविकल्पी प्रश्न, एक एक नंबर के प्रश्न होंगे। निम्न में से कौन से निबंधकार शुक्ल युग के हैं? निम्नलिखित में से कौन से निबंधकार शुक्ल युग के हैं? तो देखिए, बाबू गुलाब राय, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी इसमें क्या है, शुक्ल युग के निबंधकार हैं। तो सही विकल्प आपका डी है। एक नंबर का ओएमआर शीट पर जाइएगा, डी वाले गोले को पूरा कलर करिए डॉट पेन से, नीली या काले से। संस्कृत के चार अध्याय के लेखक, संस्कृत के चार अध्याय के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर, श्याम सुंदर दास। संस्कृत के चार अध्याय महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसके सही, इस प्रश्न का सही विकल्प है रामधारी सिंह दिनकर। तो ये संस्कृत के चार अध्याय के जो लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या हैं? कवि हैं, उपन्यासकार हैं, निबंधकार हैं, नाटककार हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ये निबंधकार हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या है? निबंधकार हैं और आलोचनाकार भी हैं, आलोचक भी हैं, समालोचक भी हैं। यदि आएगा तो आप लिख सकते हैं ये समालोचक भी है, आलोचक भी है, निबंधकार भी है, कवि नहीं है, उपन्यासकार नहीं है और नाटककार नहीं है। हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले पेज पर अगले प्रश्न के लिए। तो देखिए गोदान के रचनाकार कौन है। देखिए गोदान क्या है, एक उपन्यास है। विधा की बात आएगी तो आप क्या लिखेंगे, गोदान एक उपन्यास है, इसकी विधा पूछी जाएगी तो। लेकिन यहाँ रचनाकार पूछा गया है तो ये गोदान उपन्यास है जिसके उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद जी हैं। तो पहला विकल्प ही सही है। आवारा मसीहा की विधा क्या है? आवारा मसीहा की विधा क्या है? तो आवारा मसीहा आपका उपन सॉरी जीवनी है। आवारा मसीहा क्या है? एक जीवनी है। सही विकल्प है डी। कल्प लता के लेखक, कल्पलता के लेखक जयप्रकाश भारती, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो सही विकल्प है हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। कल्प लता के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? तो चार विकल्प है राजेंद्र यादव, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यशपाल, महावीर प्रसाद। तो सही विकल्प है महावीर प्रसाद। सही विकल्प क्या है? महावीर प्रसाद। अब देखिए गुनाहों, गुनाहों का देवता, गुनाहों का देवता के उपन्यासकार धर्मवीर भारती, प्रेमचंद, रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद। तो ये सही विकल्प जो आपका है पहला ही है, धर्मवीर भारती। और देखिए नवा प्रश्न आपके सामने, ठूठा आम के लेखक कौन है? ठूठा आम के लेखक कौन है? महादेवी वर्मा नहीं, भगवत शरण उपाध्याय। सही विकल्प बी है। सही विकल्प क्या है? बी। अब हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले प्रश्न पर। सभी प्रश्न एक एक नंबर के याद रखिए, बहुविकल्पी प्रश्न। दसवां प्रश्न, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नयनी में कौन सा रस है? जब सीता का अपहरण कर लिया किसने? रावण ने। और राम और लक्ष्मण जंगल में भटक रहे हैं, सीता मैया को खोज रहे हैं, उसी समय का यह वर्णन है। हे खग, हे मृग, हे मधुकर श्रेणी, पशु पंछी, मृग से, मधुकर श्रेणी, पहाड़ों से पूछ रहे हैं कि सीता को आपने देखा है। तो यहाँ कौन सा रस होगा भाई? श्रृंगार तो होगा नहीं, वीर रस तो होगा नहीं, हास्य रस तो होगा नहीं, तो सही विकल्प क्या है? करुण रस। क्या बात है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो में कौन सा अलंकार है? पायो जी मैं राम रतन धन पायो, ठीक है, इसमें से कौन सा अलंकार है? उपमा नहीं, उत्प्रेक्षा नहीं, रूपक। जब समानता होती, उपमान जिससे उसकी तुलना करें, दोनों में समानता होती तो वहां रूपक अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है? रूपक अलंकार। तो ध्यान दीजिए, दोहा छंद के प्रथम या तृतीय चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? दोहा छंद के प्रथम या तृतीय चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तेरह, सही विकल्प। सहयोग शब्द में उपसर्ग यानी आगे वाला जो शब्द है उपसर्ग, तो इसका सही विकल्प आपको मिलेगा सह। सह और योग से सहयोग बना है। महत्व शब्द में प्रत्यय लास्ट वाला, सी विकल्प सही है। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न यानी पंद्रहवां प्लस प्रश्न, सॉरी पंद्रहवां प्रश्न, दिन रात में कौन सा समास है? तो दिन रात में द्वंद्व समास होता। जब दोनों शब्दों का समान महत्व हो तो वहां द्वंद्व होता है, यानी दोनों की बराबरी होती है, दिन रात, ठीक है, तो ये द्विगु समास होगा। दूध का तत्सम रूप क्या है? दुग्ध, बी सही है। कौन सा विकल्प सही? बी सही। मंदाकिनी, भागीरथी, देवनदी आदि कहलाते हैं। विलोम, प्रत्यय, उपसर्ग, पर्यायवाची। मंदाकिनी, भागीरथी, देवनदी आदि क्या कहलाते हैं? पर्यायवाची है भाई, क्योंकि गंगा मैया गंगा नदी के पर्यायवाची हैं। इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? इति धन आदि, यानी इति धन आदि में कौन सी संधि है? तो सही विकल्प आपका है डी, यण संधि।
नदी शब्द का द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप, नदी शब्द का द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप नद्दौ नहीं, बी विकल्प सही है, नदी। पठति पठ्य धातु का कौन सा रूप है? पठति पठ्य धातु का कौन सा रूप है? लट लकार द्विवचन प्रथम पुरुष नहीं, लट लकार एक वचन प्रथम पुरुष, बी विकल्प सही है। तो ये 20 बहुविकल्पी रहेगा, जिसका आंसर आपको कहाँ जाना होगा देने, वो हमारे शीट पर रंगना होगा गोले को, नीले या काले डाट पेन से याद रखिएगा। अब हम आपको लेकर चलेंगे कहाँ, वर्णात्मक प्रश्न की तरफ। खंड ब, वर्णात्मक प्रश्न। तो देखिए पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसी एक गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दो गद्यांश दिए रहेंगे और एक ही करना होगा। तो देखिए छह नंबर का रहेगा, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सतवृत्ति का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता। किसी युवा पुरुष की संगत यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहों के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। तो यह आपका गद्यांश है और इस पर आधारित तीन प्रश्न हैं, इनका आंसर आपको लिखना होगा। तो देखिए ऊपर लिखा पहला प्रश्न, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो देखिए संदर्भ मैं शुरू करता हूं। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, यानी इसका संदर्भ यही है। दो नंबर आपका पक्का लिखा है, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो देखिए व्याख्या, यदि किसी नौजवान पुरुष की खराब संगति मित्रता किसी दुष्ट पुरुष से होगी तो वह क्षय रोग के समान होगी, यानी टीबी के समान होगी, जो अंदर अंदर उसे खा जाएगा, जो उसके शरीर के साथ साथ उसकी बुद्धि को भी भ्रष्ट कर देगी। वह दिन प्रतिदिन विनाश के गड्ढे में गिरता चला जाता है, अर्थात उसकी उन्नति रुक जाती है। और इसमें अगला है कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है। देखिए आपको या तो ये करना होगा अथवा ये, तो पहले हम इसका आंसर देते हैं, इसको ही बताते हैं। कुसंग अर्थात खराब संगति का प्रभाव बहुत ही विनाशकारी होता है, यह बुद्धि के साथ साथ आचरण को भी नष्ट कर देता। कुसंग के प्रभाव अच्छे बुरे उचित अनुचित के भेद नहीं कर पाता, जबकि अच्छा संगत का प्रभाव व्यक्ति के आचरण को निखारता, उसके व्यक्तित्व को ऊंचाइयों पर ले जाता है। उचित अनुचित में व्यक्ति भेद कर अच्छे कर्मों को करता है। ठीक है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, तैयार करिए तुरंत भैया। अथवा यह एक नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत है जो अनंत काल से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संपूर्ण देश में बहता रहा और कभी-कभी मूर्त होकर हमारे सामने आता रहा। यह हमारा सौभाग्य रहा कि हमने ऐसे एक मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते, हंसते रोते भी देखा और जिसने अमृत की याद दिलाकर हमारी सूखी हड्डियों में नई मज्जा डाल, हमारे मृतप्राय शरीर में नए प्राण फूके और मुरझाए हुए दिलों को फिर खिला दिया। तो देखिए दूसरा, या तो उसको करिएगा या तो इसको करिएगा, दो दिया रहेगा। उक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। दो नंबर गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए और <clears throat> मानव के लिए क्या नैतिक कर्तव्य है। तो देखिए पहले शुरू करते हैं उपयुक्त पद संदर्भ आपको। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। रेखांकित अंश की व्याख्या देख लीजिए। लेखक कहता है कि हमारे देश में नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत बहुत ही पुराना, जो सदियों से चला आ रहा है। नैतिकता और आध्यात्मिकता हमारे बीच में साकार रूप से चलता फिरता और देखा जा सकता है। यही प्रवाह हमें अमृत की याद दिलाकर हमारे मृतप्राय शरीर में ऊर्जा का संचार करता है। जैसे महात्मा गांधी ने भारत को उसकी अमरता का याद दिलाकर शिथिल पड़े भारतीयों को उनकी आज़ादी का उमंग भरा, जिससे लोगों में आशा का संचार हो गया। अब देखिए अंतिम प्रश्न इसका है, मानव के लिए क्या नैतिक है। तो देखिए मानव समाज में होने वाली बुराइयों को नैतिकता और आध्यात्मिकता के आधार पर दूर करना चाहिए। क्या अच्छा है और क्या खराब है हमारे समाज के लिए वो लोगों को बताएं, जिससे समाज उन्नति की ओर बढ़ सके। यही मानव का नैतिक कर्तव्य है। तो ये हुआ आपका पहला प्रश्न छह नंबर का। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न अब आ जाएगा, ये पद्यांश था तो अब गद्यांश आएगा। तो देखिए आपके सामने आ भी गया, ये भी छह नंबर का है, पद्यांश था और ये गद्यांश। निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश पर आधारित सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए क्या है, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगुगिरी लंघे, अंधे के सब कुछ दर्शाई, बहिरे सुनो गूगो पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदे तिह पाई। तो देखिए संदर्भ दो नंबर, रेखांकित अंश की व्याख्या दो नंबर, किसकी कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है। तो देखिए इन सब प्रश्नों का जवाब तो पहले पद्यांश का संदर्भ हमें लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित पद नामक कविता शीर्षक से लिया गया है। इसके रचयिता कवि सूरदास हैं। इसके रचयिता कौन है? कवि सूरदास हैं। और इसमें फिर लिखा है रेखांकित अंश की व्याख्या। तो देखिए, मैं भगवान कृष्ण के कमल के समान चरणों की वंदना करता हूँ, जिसकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पहाड़ के आर पार चला जाता है और अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा व्यक्ति सुनने लगता है, जबकि गूंगा व्यक्ति बोलने लगता है और गरीब हम आदमी सिर पर छतरी लगाकर चलने लगता है, अर्थात धनवान हो जाता है। तो वह रेखांकित अंश की व्याख्या। अब देखिए किसकी कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है। भगवान श्री कृष्ण की कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है। तो इसके आंसर हुए। अब देखिए इसमें है ख वाला अथवा ये करना है आपको, दो इसमें भी रहेगा। पुरुषे निकसी रघुवर बधु धरि धीर धयो मग के डग द्वय, झलकी भरी भाल करनी जल की पुट सुखियों गए मधुराधर वय। फिर बूझती है चलनो अब केतिक पर्ण कुटी करिहे कित वय, ते की लखी आतुरता पी की अखिया अति चारु चली जल च्वय। तो उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, उपयुक्त पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। तो देखिए इन प्रश्नों का जवाब पहले तो हम संदर्भ बताते हैं आपको। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड, वो गद्य खंड था, काव्य खंड में संकलित वन पथ पर नामक कविता शीर्षक से ली गई। इसके रचयिता महाकवि तुलसीदास जी हैं। ते हुआ तो संदर्भ, रेखांकित अंश जो रेखांकित है उसकी व्याख्या देखिए। राम लक्ष्मण तथा सीता जी अयोध्या नगर से निकलकर थोड़ी दूर चले ही थे कि महलों में पली बड़ी सीता जी थक जाती हैं। लगातार चलने के कारण उनके मस्तिष्क पर पसीने के बूंदे दिखाई देने लगती है और उनके दोनों कोमल और सुंदर होठों पर प्यास आ जाती है, अर्थात प्यास के कारण सूख जाते हैं। तो ये हुए इस रेखांकित अंश की व्याख्या। उपयुक्त पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। उपयुक्त पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, कैकेयी के कारण जब राम लक्ष्मण और सीता जी अयोध्या से निकल कर कुछ दूरी पर पहुंचते हैं तो देखा जाता माँ सीता की थकान आ जाती तथा उनके होठ प्यास से सूख जाते हैं। फिर वे लोग मुरझा कर चलते हैं और कहते हैं कि इसकी कुटिया में आराम करें। तो इसकी आशय है। तो ये हुआ आपका पद्यांश वाला पोर्शन। अब हम आपको लेकर चलेंगे तीसरे प्रश्न पर, जो कि पाँच नंबर का है। तो देखिए तीसरा प्रश्न जो पाँच नंबर का आपके सामने आ भी गया। ये देखिए तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। वाराणसी प्राचीन कालादेव गेहे गेहे विद्या दिव्य ज्योति, और स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं इसका, और इसका अनुवाद मैं आपको बता देता हूँ, और इसको स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। और संदर्भ सहित, तो देखिए संदर्भ ये है, प्रस्तुत पद, पद गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संकलित संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। तो ये इसका क्या है, अनुवाद है। स्क्रीनशॉट लेकर आप पढ़ सकते हैं, समय कम है, इस नाते आपको हम स्क्रीनशॉट लेने के लिए कह रहे हैं। अब दूसरा, या तो देखिए एक अथवा यहाँ लिखा रहेगा, अथवा इसका करना होगा, और ये स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं, और इसका भी संदर्भ और ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो इसको पढ़ेंगे, और इसका संदर्भ और अनुवाद का भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। समय कम है, अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, यानी चौथे प्रश्न की तरफ। तो देखिए चौथा प्रश्न जो आपका है यही है, इसमें से भी वही है कि एक वो पद गद्यांश था, ये पद्यांश है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक तो अथवा रहेगा, ठीक है। पाँच नंबर का ये भी है। तो क का जो क है इसका हम संदर्भ सहित अनुवाद ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। संदर्भ सहित अनुवाद यहाँ से आप लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, पढ़िएगा, तैयार करिए और जाइए लिखिए खूब। और इसका देखिए ख वाले का ये है, ठीक है, ख वाले का ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए ये आगे प्रश्न है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी का उत्तर जी तीन नंबर।
खंडकाव्य जो रहेगा, जो पढ़ाया जाता है उसके आधार पर देना हो, ये हमने उल्लेख नहीं किया है। अब देखिए महत्वपूर्ण लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और रामधारी सिंह दिनकर, ये तैयार कीजिए, तीनों में से एक आ रहा है पाँच नंबर का। और इधर देखिए तुलसीदास, मैथिली शरण गुप्त, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, ये आपका है कवि। और हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, सातवां। तो देखिए सातवां प्रश्न आपके सामने है, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए, तैयार कर लीजिएगा, तीन चार ठे, दो नंबर का आएगा। और इनका अनुवाद क्या करना है, इनका आपको संस्कृत में करना है। संस्कृत में क्या करना है, उत्तर देना है। तो देखिए प्रश्न स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और उत्तर भी स्क्रीनशॉट लीजिए, तैयार कीजिए भाई, समय कम। अब ये देखिए नवा यानी अंतिम है, ये क्या है, निबंध नौ नंबर का। विद्यालय में अनुशासन का महत्व तैयार कीजिए, समय कम है। नमस्कार।